तो दोस्तों, अगर आपका भी मोबाइल फ़ोन बार बार हैंग करता है तो या स्लो चलता है तो हम आपको एक खुफिया सेटिंग के बारे में बताने वाले हैं जिससे आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं करेगा या स्लो नहीं चलेगा। तो इसके लिए आपको इस वीडियो को बिना स्किप किए सारे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, भी आपको ये सेटिंग समझ में आएगा। तो आइए चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन में और आपको दिखाते हैं लाइव कैसे इस सेटिंग को आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको करना है।
आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि आपके मोबाइल की एक्सेसिबिलिटी के अंदर कौन सा वो हिडन खुफिया फीचर है जिससे आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं करेगा। अब जो है दोस्तों ये सेटिंग है उसको मैं डायरेक्टली नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि इस सेटिंग को डायरेक्टली बताने से पहले आपको तीन और सेटिंग ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये सेटिंग वर्क करेगा। इसको करने के लिए आपको अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ जाना है और आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको लोकेशन सेटिंग, लोकेशन में चले जाना है। अगर आपको लोकेशन नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ ऊपर पे सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों लोकेशन में जाने के बाद आपको लोकेशन सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, जिस, जिस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद मोबाइल में दो ऑप्शन दिखेंगे, वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग। इन दोनों ऑप्शन को आपको ऑफ कर देना है, क्योंकि ये बेकार सा ऑन रहता है और स्कैनिंग करता है और आपके मोबाइल पे ज़्यादा लोड पड़ता है। इस सेटिंग को ऑफ करने के बाद आपको दूसरा वो सेटिंग करना क्या है, चलिए आपको मैं बताता हूँ। तो फिर से आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद आपको एक डेवलपर ऑप्शन का सर्च कर लेना है या डेवलपर ऑप्शन। अगर आपको एडिशनल सेटिंग में भी नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे ऊपर सर्च बार में सर्च कर लेना है डेवलपर। जैसे ही आप सर्च बार में सर्च करेंगे तो आपके सामने डेवलपर का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आएंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे सेटिंग होते हैं। थोड़ा सा इस नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको ये एक इम्पोर्टेंट सेटिंग मिल जाएगा। अब जो होता क्या है दोस्तों, यहाँ पे ये जो सेटिंग है हमारे फ़ोन में स्टैंडर्ड लिमिट पे सेटिंग रहता है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि आपके फ़ोन में जो भी प्रोसेस चलता है वो स्टैंडर्ड लिमिट पे है, तो इतने सारे प्रोसेस चलता है तो आप तो इस प्रोसेस में आपका अनलिमिटेड बैकग्राउंड में आपका प्रोसेस चलता है, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग तो करेगा ही। तो इसको बंद करने के लिए आप जो मोबाइल की स्क्रीन पर है उसको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे कर सकते हैं, या आप चाहे तो एक दो प्रोसेस पे भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सिलेक्ट करने के बाद इस नो बैकग्राउंड प्रोसेस को करने के बाद इसका मतलब यह है कि आपके मोबाइल आपके मोबाइल स्क्रीन पे जो प्रोसेस हो वही प्रोसेस है, एक्स्ट्रा आपके मोबाइल में कोई भी प्रोसेस ना चले। तो इसको हम ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को कर लेना है। तो अब तीसरे नंबर की सेटिंग को ऑन कर लेते हैं। दोस्तों आपको यहाँ से पूरा कट कर देना है और आपके अपने मोबाइल होम स्क्रीन पे आ जाना है। तो होम स्क्रीन पे आने के बाद आपको तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप प्ले स्टोर में अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नेटवर्क प्रेफरेंस। इस नेटवर्क प्रेफरेंस के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
इसके बाद आपको ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपके मोबाइल फ़ोन में पहले से ही ऑप्शन होगा ओवर एनी नेटवर्क, जिसको आपको नहीं करना है। आपको ask me every time third वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपका फ़ोन हमेशा अपडेट के लिए अंदर से प्रोसेस करता रहेगा तो आपका Mobile Hang करेगा। इस प्रोसेस को करने के लिए आप चाहे तो इसको ऑफ कर इसको ऑफ कर देंगे तो अब आपका मोबाइल थोड़ा फास्ट चलने लगेगा। आप चाहे तो ऐप्स का अपडेट, छोटा मोटा जो भी ऐप्स का अपडेट आता रहता है उसको आप मैनुअली अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको ऑफ करने के बाद हम मोबाइल के सेटिंग में फिर से चले जाएंगे और इसके बाद आप एक्सेसिबिलिटी के सेटिंग में जाएंगे और वहाँ से मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सेटिंग है उसको ऑन करेंगे। उसके बाद आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं करेगा और आपका मोबाइल पहले से ज़्यादा फास्ट चलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग दिए रहेंगे। तो यहाँ पे एक जो खुफिया हिडन सेटिंग है उसको ऑन करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि वो ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक देखेंगे सेटिंग मिलेगा आपको रिमूव एनिमेशन। ये जो सेटिंग है वो आपके हर मोबाइल में सेटिंग दिया रहता है, जिसको आपको ऑन करना है। अब जो दोस्तों ये जो रिमूव एनिमेशन है, इससे क्या होता है कि आपका मोबाइल में जो आप बैक करेंगे या ऑफ करेंगे या काटेंगे तो ये जो एनिमेशन है एनिमेशन के थ्रू दिखाई देगा। वही एनिमेशन को आप ऑफ कर देंगे तो आपका Mobile Hang नहीं करेगा। यानी कि हर एक चीज़ में कोई ना कोई एनिमेशन लगा रहता है जिसकी वजह से आपका Mobile Hang करता है। तो आपका मोबाइल जो जैसे ही पुराना होता है तो वो हैंग करने लगता है। तो उस हैंग को रोकने के लिए या आपके मोबाइल को बचाने के लिए इस सेटिंग को ऑन करना ज़रूरी है। तो जैसे ही इस सेटिंग को ऑन करेंगे तुरंत आप दो, दोस्तों आप तुरंत देखेंगे कि आप अपने मोबाइल की सेटिंग को जैसे ही बैक करेंगे तो आपका तुरंत तुरंत सेटिंग काम करना स्टार्ट हो जाएगा और कोई भी एनिमेशन नहीं आएगा। जो स्टाइल आता है बैक करने पे या कटने पे वो वाला स्टाइल नहीं आएगा, डायरेक्टली कट हो जाएगा, बैक हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं सारी चीज़ें आपके मोबाइल में सुपर फास्ट हो जाएगा, एकदम फास्ट तरीके से आपका मोबाइल काम करना शुरू कर देगा। तो ये जो चार सेटिंग है जिसको आपको स्टेप बाय स्टेप ऑन कर लेना है। ये जो चार ट्रिक है अप्लाई करने के बाद आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं करेगा। तो ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।